जैहिन प्रेंस वेलकम टू माई OPC यूटूब चैनल स्टेडी मेटेरियल A2Z CRPF ग्रूप सी रिकूटमेंट 2022 दोस्तो नई वेकेंसी की पूरी डिटेल्स आपके सामने रखने वाले हैं और इसमें आपके सिलेक्शन प्रोसेच, एज लिमेट और आपके जितने भी सवाल हैं सभी का जबाब एकदम दोस्तो स्टीक आपको आंसर दिया जाएगा आपकी एजुकेशन क्यूलिपिकेशन आपका जो यहाँ पे इलिजिबिलिटी केटेरिय है पूरी चीजें यहाँ प अपडेट के पाने के लिए यहाँ आपको ओफलाइन भरती इजाते है जो भी नोटिफिकेशन जारी किये जाते हैं या और सानी फिर दोस्तों कोई भी भरती हो सभी आपको यहां पे टेलिग्राम पे मिल जाती है और इसका लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको प्रुवाइड करवा दिया गया है तो यहां से आप आसानी से दोस्तों जितने भी आपकी रेजल्ट हैं वो सब कुछ आप देख सक प्रुवाइड के बारे में पूरी डिटेल्स आपके सामने रखी जाएगी जिसमें दोस्तों आपकी एजुकेशन क्योलिपीकेशन देखेगा रिकुटमेंट आपका हैं पे सेंटल रिजो पुलीस नैमो पोस्ट ट्रेश्मेंड एड कॉनस्टेपल इसमें अलग-लग पोस क्योंकि उसके आपको पता है जो नोटिपीकेशन था जिसमें यहाँ पे आपको दोस्तों यह बताया गया था कि इतनी सी जो हो यहाँ पे पोस्टें खाली हैं हालांकि जितनी पोस्ट बताई जाती है उससे ज़्यादा वैकंसी देखने को मिलती है एज लिमिट की बात करत फ्रती ओनलाइन होगी उपलाइन होगी उसके बारे में भी डिसकस कर लेंगे पे स्केल आपका दोस्तो 21700 से लेकर आपका 6900 रुपे तक आपका यहाँ पे लेवल रहेगा यानि दोस्तो आपका 70,000 के राउंड आपका यहाँ पे पे लेवल रहने वाला है इसके बाद निचे करते हैं आपके यहां पर इंडियन चैंडिडेट और पीड़ यहां पर एक बार ओनलाइन लिखा गया है तो उसके बारे में भी पूरत द्रह से हम डिस्कस डिस्कस कर लेंगे दोस्तों यहां पर नीचे स्क्रोल करते हैं लोकेशन की तो लोकेशन आपके All India की रहेगी जिसमे All Candidate Education Qualification 10-वी Pass Candidate है उनके लिए भी भरती है और जो 12-वी Pass Candidate है उनके लिए भी recruitment है उसके बाद हम Age Limit के बारे में बात करते हैं तो आपकी Age मिनिमम 18 साल 25 साल आपकी दोस्तों यहाँ पे Tracement Candidate for Tracement के लिए तेवी सियां पे रखी जाएगी Age Relation OBC को 3 साल का दिया जाएगा SCST को 5 साल का Age Relation भी दिया जाएगा नीचे हम स्क्रोल करते हैं आपके Application भी की तो अगर दोस्तों आपका Application ओनलाइन रहेगा तो आपका Application फोर्म 100 रुपे भी चार्ज किया जाएगा SCST के लिए कोई भी भी चार्ज नहीं रहेगा उसके बाद यहाँ पे Paymentment Online यह मैं सारी चीज़ें डिसकस कर चुका हूँ यह CRPF Tracement Vacancy जिसमें आपको ASI Steno की Vacancy देखने को मिलेगी Head Constable Minister लिए इसकी देखने को मिलेगी CT GD के लिए आपको Mail Candidate के लिए CT Taylor के लिए Mail Candidate के लिए उसके बाद यहाँ पे जिनके यहाँ पे Mail Female यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखा उसमें Mail Female दोनों Candidate भाग ले पाएंगे जिसमें यहाँ पे CT Driver के लिए, Carpenter के लिए, Mochi के लिए और दोस्तों यहाँ पे Kitchen Stop और Kitchen Stop उसके बाद यहाँ पे आप सभाई करमचारी ASI, Farmist ASI यहाँ पे यह Recruitment का आपको पहले दोस्तों जानकारी दे चुका हूँ जो कि यह आपका इतनी पद उन्होंने खाली बताए हैं अब सबसे ज़्यादा जरूरी है आपकी Education Qualification डिटेल्स के आपके Education Qualification क्या रहेगी जो Candidate दसमी पास हैं तो Soldier GD के लिए आप Apply कर पाएंगे किसी भी Board से आपने Apply किया है कोई भी आपको Experience Certificate की आवसकता नहीं होगी उसके बाद अगर हम बात करते हैं HCM की जिसमें आपको बारवी पास और उसमें आपका Skill Test के दोरान यह आपका दोस्तों बाद में चाहिएगा यानि Skill Test के दोरान जो आपका English के अंदर Speed Up Ratio है यह आपका 25 का होना चाहिए पर Mint English के अंदर Hindi के अंदर आपका 30 मिनट पर आपका Ratio होना चाहिए उसके बाद हम बात करते हैं वासरमें की तो वासरमें की Candidate भी दसमें पास साथ में 1 एर का Experience आपका मांगा जा सकता है अभी आपका Detail Notification आना भी बाकी है दोस्तों यह आपका यहाँ पर Initial यानि आपका Essential होना जरूरी नहीं है आपका मांगा भी जा सकता है और अन्य था दोस्तों आप Apply ऐसे भी कर सकते हैं Water Carrier के लिए आप 10 वी पास के लिए यहाँ पर Apply कर पाएंगे उसके बाद नीचे हम सफाई वाला की बात करते हैं तो दस्वी पास आप किसी भी बोर्ड से हैं तो आप यहाँ पर कर पाएंगे थोड़ा भूत जो हो आपको दोस्तों यहाँ पर जो की घ्यान होना चाहिए Hindi, English यानि अपना Language को लेकर ITI के जो Candidate हैं उनके लिए भी यहाँ पर Recruitment रहेगा जिसमें आपकी दस्वी पास Recognized आपके ITI के जो यहाँ पर Related पोस्ट रहेगी जिसमें आपका यहाँ पर रहेगी Mechanical Group और इसमें Electrical यानि यह जो पोस्ट होगी वो दोस्तों आपके लगबग सभी Candidate के लिए आपके पोस्ट रहेगी Cook के अंदर केवल दस्वी पास Candidate आपके यहाँ पर Apply करेंगे One Year का Experience आपसे दोस्तों एकदम जो है आपका यहाँ पर Manitory अगर रखते हैं तो आपको देना पड़ेगा अभी Detail Notification में आना बाकी है दोस्तो उसके बाद हम बात करते हैं ड्राइवर की तो ड्राइवर के लिए आपको दोस्तों यहाँ पर दस्वी पास विद आपको License भी मांगा जा सकता है तो यह License दोस्तों लगबग मांगा ही जाएगा मांगा क्या जा सकता है बिलकुल उसके बाद यहां पर बात करते हैं आपके document की अभी document आपको कौन से यहां पर ट्यार करवाने उसके बाद हम बहुत सारी candidate के height और chest को लेकर भी 5 km running 24 मिन्ट में आपके female candidate के लिए 1.6 km running 8.5 मिन्ट में लदाक के जो candidate है उनको यहां पर यानि दोस्तों आपका running में भी छूट दिया जाएगा male candidate female candidate के physical standard test के बारे में discuss कर लेते हैं test man के लिए आपको दोस्तों 170 cm height रखी जाएगी यह रहेगी आपके male candidate के लिए female candidate के लिए आपकी 157 cm रहेगी head constable AIC kitchen वाले हैं उन candidate को आपको यहां पर height में भी दोस्तों यहां पर छूट दी जाएगी यानि 165 cm रहेगी 155 cm female candidate के लिए रहेगी North East candidate, North East female and male दोनों को यहां पर मिलेगा how to apply और दोस्तों आपका लगबग कब तक apply हो सकता है तो दोस्तों यह आपका यहां पर मार्च अप्रेल में आपका apply होने की पूंत दोस्तों संभावना है उससे पहले यह आपकी भरती implement news paper या फिर DAVP की official website पे आएगी जैसे ही DAVP की official website पे आएगी आपको हम जानकरी देंगे दोस्तों mostly chance हैं कि इस बरती के आपके application है वो online रहेंगे तो यह आपके ज़रूरी नहीं है कि group C की recruitment है तो क्या आपके offline ही हो इसलिए कापी सारे candidate की comment थे कि sir क्या paper जो है आपका यहां पे जो यहां पे application form online रहेंगे offline तो दोस्तों mostly chance है कि आपके online ही रहेंगे तो guys मैंने पूरी detail आपको जितने भी candidate थे कहा था किसा detail वीडियो लेके आईएगा तो मैंने detail आपके सामने रखती है अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को like कीजिएगा share कीजिए मिलते है next वीडियो के साथ ईव्योड़।